हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे UPSSSC PET exam के इस महामैराथन क्लास में भूगोल यानी geography से बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये geography का यानी भूगोल का पार्ट वन होने वाला है। इसके बाद पार्ट टू और पार्ट थ्री, तीन भागों में हम पूरे भूगोल को पढ़ेंगे जो pet exam के सिलेबस से संबंधित होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम देख लेते हैं, पहला प्रश्न है हमारा, चिनाब नदी को हिमाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? चिनाब नदी को हिमाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? उत्तर क्या होगा? चंद्रभागा। अगला प्रश्न है, ब्यास नदी कहाँ से निकलती है? उत्तर क्या होगा? ब्यास कुंड से। अगला प्रश्न है, ब्यास नदी का अन्य नाम क्या है? तो ब्यास नदी का अन्य नाम क्या है? विपाशा या अर्जिकिया। क्या है? विपाशा या अर्जिकिया ब्यास नदी का अन्य नाम है। आगे देख लेते हैं, अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा नदी बेसिन का नाम क्या है? उत्तर क्या होगा? गंगा नदी बेसिन। अगला प्रश्न है, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? उत्तर क्या होगा? पद्मा। उत्तर क्या हो जाएगा? पद्मा। गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, बंगाल का शोक, बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? उत्तर क्या होगा? दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। उसके बाद देख लेते हैं, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? कोसी नदी को। अगला प्रश्न है, ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ से निकलती है? मानसरोवर झील के पास से। ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ से निकलती है? मानसरोवर झील के पास से। अगला प्रश्न है, ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? उत्तर क्या होगा? सांगपो, और कहीं कहीं पर सांपो भी, सांगपो भी लिखा हुआ है, तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, दोनों एक ही हैं। आगे देखते हैं, एशिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली किस नदी में है? ब्रह्मपुत्र नदी में। ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप चाहें तो टिक कर सकते हैं इंपॉर्टेंट के लिए। आगे देख लेते हैं, नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? उत्तर क्या होगा? अमरकंटक पठार यानी छत्तीसगढ़ से। अमर अमरकंटक पठार छत्तीसगढ़ से निकलती है नर्मदा नदी। और आगे देखते हैं, नर्मदा नदी भारत के किस राज्य में बहती है? मध्य प्रदेश और गुजरात में। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, नर्मदा नदी कहाँ गिरती है? उत्तर क्या होगा? खंभात की खाड़ी में। आगे देखते हैं, ताप्ती नदी कहाँ से निकलती है? सतपुड़ा श्रेणी से। सतपुड़ा श्रेणी से ताप्ती नदी निकलती है। आगे देखेंगे, ताप्ती नदी किस घाटी से होकर गुजरती है? तो उत्तर क्या होगा? विभ्रंश घाटी। ताप्ती नदी किस घाटी से होकर गुजरती है? विभ्रंश घाटी। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न होगा, गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पर है? शरावती नदी पर, कर्नाटक में गरसोप्पा जलप्रपात है। आगे देखते हैं, लूनी नदी कहाँ गिरती है? कच्छ के रण में। आगे देखते हैं, साबरमती नदी कहाँ गिरती है? खंबात की खाड़ी में। इस वीडियो को आप चाहें तो दो या तीन बार देखें, देख सकते हैं, और अगर दो या तीन बार देख लेंगे तो जो भी मैं महामैराथन क्लास अपलोड कर रहा हूँ वो सारी आपको कम समय में याद हो जाएंगी। अगर मैं चाहूँ तो इन सभी प्रश्नों को बहुविकल्पीय प्रारूप में अगर अपलोड करूँ तो 20 मिनट या 30 मिनट का जो भी वीडियो अपलोड करता हूँ ये वीडियो करीब दो या तीन घंटे का हो जाएगा। लेकिन मैं कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट देने का प्रयास करता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आपके समक्ष देने का प्रयास करता हूँ। तो और हाँ, यहाँ पर एक कमेंट आया था कि महामैराथन क्लास मैं क्यों लिखता हूँ जो कि पंद्रह से बीस मिनट का वीडियो होता है। तो इसका मतलब ये है कि जब जब तक आपकी परीक्षा यानी UPSSSC PET exam हो नहीं जाता तब तक पेट से रिलेटेड पाठ्यक्रम लगातार अपलोड किया जाएगा। इसीलिए मैं हर वीडियो में महामैराथन क्लास लिख लिखता हूँ थंबनेल में। तो चलिए देख लेते हैं आगे। आगे हमारा जो प्रश्न है, गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? नासिक महाराष्ट्र से। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक ज़रूर करें और शेयर करना चाहें तो शेयर भी कर सकते हैं। शेयर करना आपकी मर्जी पर है, लेकिन सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें और वीडियो को पूरा ज़रूर देखा करें। आगे देखते हैं, गोदावरी नदी कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। आगे देखते हैं, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गोदावरी। दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गोदावरी। किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? गोदावरी। गोदावरी की गोदावरी नदी की सहायक नदियों के नाम बताइए। प्रवरा, पूर्णा, वर्धा, वेनगंगा और पेनगंगा। ये हो जाएगी गोदावरी नदियों की सहायक नदियां। आगे देखते हैं, कावेरी नदी कहाँ से निकलती है? ब्रह्मगिरी श्रेणी से। और कावेरी नदी कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जाना जाता है? कावेरी नदी को। आगे देखते हैं, महानदी कहाँ से निकलती है? छत्तीसगढ़ बेसिन से। और महानदी कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। कृष्ण नदी कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है? महाबलेश्वर से। और कृष्णा नदी कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। ये सभी प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और लगातार कहीं ना कहीं परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं। तो हम आगे देख लेते हैं, यहाँ पर हो जाएगा पेन्नार बेसिन कहाँ स्थित है? कृष्णा और कावेरी नदी के बीच। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? जोग जलप्रपात। अगला प्रश्न है, जोग जलप्रपात का नया नाम क्या है? महात्मा गांधी जलप्रपात। और एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? चित्रकूट जलप्रपात। और भारत का दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? बहेरी पानी जलप्रपात।
आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, गौतम धारा किस नदी पर स्थित है? रारू नदी पर झारखंड में। और भारत का कौन सा पर्वत नवीनतम है? हिमालय पर्वत। आगे, अरावली श्रेणी किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में। और भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? अरावली। और भारत के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर का नाम क्या है? कंचनजंगा, सिक्किम। भारत के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर का नाम क्या है? कंचनजंगा, जो कि सिक्किम में है। आगे देखते हैं, आगे देख लेते हैं, अगला प्रश्न है, किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है? तो पश्चिमी घाट को। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कई बार परीक्षा में पूछा गया है। पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? अनाईमुड़ी। आगे आगे देखते हैं, भारत के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित पहाड़ी का नाम क्या है? कार्डेमम, केरल में है ये। और सबरीमाला किस राज्य में स्थित है? केरल में। सबसे ऊंचा पर्वत माउंट, सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट कहाँ स्थित है? नेपाल में। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, प्रथम भारतीय नारी जो एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल हुई थी, नाम क्या है? बछेंद्री पाल। और माउंट एवरेस्ट पर दो बार विजय प्राप्त करने वाली महिला पर्वता पर्वतारोही कौन है? तो कौन है? संतोष यादव। और भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? केटू, गॉडविन ऑस्टिन। और नंदा देवी शिखर किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में। और नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में। आगे देख लेते हैं, अगला प्रश्न है, सबसे बड़ा हिमनद कौन सा है? सियाचिन। चौराबाड़ी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? केदारनाथ मंदिर के उत्तर में। और उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में अवस्थित हिमनद कौन सा है? मिलाम हिमनद। और गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? कानपुर। गंगा नदी के किनारे सब बसा सबसे बड़ा जो शहर है कानपुर है। भारत के, भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त रॉक तंत्र कौन सा है? धारवाड़ तंत्र। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, भारत में अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश। और खनिज संसाधनों की सर्वाधिक संपन्नता कहाँ है? कर्नाटक में। और भारत में टिन अयस्क का प्रमुख भंडार किस राज्य में है? छत्तीसगढ़ में। भारत के दो शीर्षस्थ बॉक्साइट उत्पादक राज्यों के नाम बताइए, कौन कौन से उत्पादक राज्य हो जाएंगे? उड़ीसा एवं गुजरात। और उसके बाद भारत में तांबा के शीर्ष उत्पादक राज्य कौन से हैं? मध्य प्रदेश, राजस्थान और झारखंड। भारत में तांबा के शीर्ष उत्पादक राज्य हैं कौन कौन से? मध्य प्रदेश, राजस्थान और झारखंड। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक निकेल का उत्पादन किस राज्य में होता है? उड़ीसा में। और भारत का प्रमुख चांदी उत्पादक राज्य कौन सा है? राजस्थान। बॉक्साइट किसका अयस्क है? एल्यूमिनियम का। बॉक्साइट किसका अयस्क है? एल्यूमिनियम का। भारत में सर्वाधिक निकल कहाँ होता है? उड़ीसा में। और भारत का प्रमुख चांदी उत्पादक राज्य राजस्थान। बॉक्साइट किसका अयस्क है? एल्यूमिनियम का। विश्व में अभ्रक का अग्रणी उत्पादक देश कौन सा है? चीन। सर्वोत्तम किस्म का संगमरमर कहाँ पाया जाता है? मकराना में। ये प्रश्न पूछा पूछा गया है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, मकराना में। आगे देखते हैं, तलचर एक प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है, यह किस राज्य में स्थित है? उत्तर क्या होगा? उड़ीसा में। तलचर एक प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है, यह उड़ीसा में स्थित है। झारखंड में कोयला की खानें कहाँ स्थित हैं? झरिया में। झरिया में कोयला की खानें स्थित हैं झारखंड में। भारत में सबसे पुराना तेल भंडार, तेल का भंडार कहाँ अवस्थित है? डिगबोई असम में। भारत में सबसे पुराना तेल भंडार कहाँ अवस्थित है? डिगबोई असम में। अंकलेश्वर क्यों प्रसिद्ध है? पेट्रोल के भंडार के लिए। अंकलेश्वर पेट्रोल के भंडार के लिए प्रसिद्ध है। भारत में तेल अन्वेषण का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा। ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा, यह लिमिटेड दो बार हो गया है, इसको ध्यान रखेंगे, ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा। आगे देखेंगे, अगला महत्वपूर्ण हमारा प्रश्न है, भारत में अधिकांश प्राकृतिक गैस का उत्पादन कहाँ से किया जाता है? मुंबई हाई से। और माइका सिटी, यहाँ पर क्या हो जाएगा? भारत में अधिकांश प्राकृतिक गैस का उत्पादन कहाँ से किया जाता है? मुंबई हाई से। और माइका सिटी ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? कोडरमा को। और भारत का प्रमुख जिप्सम उत्पादक राज्य कौन सा है? राजस्थान। भारत का प्रमुख जिप्सम उत्पादक राज्य कौन सा है? राजस्थान। और ग्रेनाइट पट्टियाँ और स्लेट कहाँ बनाए जाते हैं? ललितपुर में। भारत में हीरे की खान कहाँ अवस्थित है? मध्य प्रदेश में। और आगे देखेंगे, जादूगोड़ा क्यों प्रसिद्ध है? यूरेनियम के लिए। जादूगोड़ा क्यों प्रसिद्ध है? यूरेनियम के लिए। और ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ये कई बार परीक्षा में पूछा गया है, अलग अलग परीक्षाओं में कई बार पूछा गया है। जादूगोड़ा क्यों प्रसिद्ध है? यूरेनियम के लिए। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य में प्राकृतिक रूप से मिलने वाले खनिज कौन कौन से हैं? तो कौन कौन से खनिज हैं? बॉक्साइट, डोलोमाइट, लौह अयस्क और टिन। छत्तीसगढ़ राज्य में प्राकृतिक रूप से मिलने वाले खनिज हैं कौन कौन से? बॉक्साइट, डोलोमाइट, डोलोमाइट और लौह अयस्क, टिन। उसके बाद भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन की स्थापना कहाँ हुई थी? तारापुर में। और बोकारो का तापीय बिजली घर कहाँ स्थित है? झारखंड में। भारत में सर्वाधिक नमक का उत्पादन कहाँ होता है? गुजरात में। गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर। आगे देखते हैं, भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन क्या है? थोरियम। आगे देखते हैं, कोयला, कोयना, यहाँ पर ध्यान रखेंगे, कोयना जल विद्युत गृह कहाँ अवस्थित है? महाराष्ट्र में। और राणा प्रताप सागर पर विद्युत गृह कहाँ स्थापित है? कोटा में। पवन ऊर्जा के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान रखता है? यानी पवन ऊर्जा के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान रखता है? तो क्या होगा? तमिलनाडु। भारत का सबसे प्राचीनतम उद्योग क्या है? सूती वस्त्र उद्योग। आगे देखते हैं, मसूरिया साड़ी का संबंध किस जिले से है? कोटा जिले से। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उत्तर प्रदेश में भारत भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कहाँ स्थापित है? भारत इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कहाँ स्थापित है? गाजियाबाद में। और चुनार क्यों प्रसिद्ध है? सीमेंट उद्योग के लिए। चुनार जो है सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। और भारत का प्रथम उर्वरक संयंत्र कहाँ लगा था? सिंदरी में। और पंजाब में होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध शहर कौन सा है? लुधियाना। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न है, भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है? कर्नाटक। और भारत में वन महोत्सव कब मनाया जाता है? जुलाई के प्रथम सप्ताह में। और उसके बाद प्रश्न हो जाएगा, भारतीय वन सर्वेक्षण का कार्यालय कहाँ स्थित है? देहरादून में। और उसके बाद फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में। फूलों की घाटी कहाँ है? उत्तराखंड में। और शांत घाटी कहाँ है? केरल में। शांत घाटी केरल में है और फूलों की घाटी उत्तराखंड में। ये दोनों प्रश्न इंपॉर्टेंट है और इसीलिए मैंने इन्हें, इन दोनों प्रश्नों को साथ में लिया है। फूलों की घाटी उत्तराखंड और शांत घाटी केरल। आगे देखेंगे और अगला प्रश्न होगा, चिपको आंदोलन किसने चलाया था? सुंदरलाल बहुगुणा। और केंद्र सरकार द्वारा नई वन नीति की घोषणा किस वर्ष की गई? 1988 में। तो ये कुछ बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न थे UPSSSC PET exam से रिलेटेड भूगोल से संबंधित विषय में। और ये पार्ट वन है और पार्ट टू, पार्ट थ्री में अन्य प्रश्नों को लिया जाएगा और पार्ट टू बहुत जल्द अपलोड किया जाएगा। उसके बाद जो भी प्रश्न पार्ट वन और पार्ट टू से रिलेटेड रह जाएंगे और इम्पोर्टेंट होंगे वो सभी प्रश्न अपलोड किए जाएंगे पार्ट थ्री में। और बोर्ड यानी जो ये परीक्षा होने वाली है UPSSSC PET exam, इससे पहले मैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट दूंगा हर विषय का। और अगर आप उन प्रैक्टिस सेट को हल करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके लिए pet exam काफ़ी आसान हो जाएगा। तो आप चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को आप चाहें तो दो बार देख सकते हैं। और एक बात तो है कि अगर आप इन सभी प्रश्नों को तीन बार, कम से कम दो या तीन बार देख लेते हैं तो निश्चित तौर पर ये सभी प्रश्न आपको आसानी से याद हो जाएंगे। अगर मैं चाहूँ तो ये सत्तानवे प्रश्न थे यहाँ पर, इन सभी प्रश्नों को अगर मैं बहुविकल्पीय प्रारूप में लेता तो ये प्रश्न जो बनते हैं लगभग तीन से चार घंटे में बनते हैं। सबसे पहले मैं उनको विकल्प दोहराता और फिर आपको उन सभी विकल्पों के सही उत्तर बताता, तो लगभग एक प्रश्न में कम से कम तीस सेकंड लगता, यानी करीबन काफ़ी समय लग जाता। तो इसलिए इन सभी प्रश्नों को मैं कम समय में ज़्यादा प्रश्नों को देने की कोशिश करता हूँ। तो वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट ज़रूर करिएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कर सकते हैं। शेयर करना आपकी मर्ज़ी पर है, लेकिन पूरा वीडियो ज़रूर देखा करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि pet exam होने से पहले आपको लगभग कंटेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट दिया जाएगा और प्रैक्टिस सेट बहुत जल्द शुरू की जाएगी जैसे ही ये सभी क्लासेस कंप्लीट हो जाएंगी। तो चलिए सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।